तो इन जूटे लोगों को पूरा देश समझ चुका है और आने वाले चुनाओं में इनको मूँ तोड़ जबाब देगी जंता बड़े बेयावरू से तेरे कूचे से हम निकले भूत निकले अर्मा लेकिन कम निकले ये बात मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आज ग्यारवे दौर की बैठक थी और आज की दौर की बैठक भी सिफर रही यानि कोई नतीजा नहीं निकला और सबसे बड़ी बात ये कि अब कोई अगली तारीक भी नहीं है और अब कुछ दिनों में 26 जनवरी भी आने वाली है सबसे बड़ी बात ये कि आज नरेंज सिंग तोमर जी ने एक बात कही उन्होंने कहा कि हम अपना प्रपोजल किसानों तक पहुचा दिये हैं अब किसान की जिम्मेदारी बनती है कि वो एक अच्छे प्रपोजल को लेकर हमारे पास आए इस वक्त मैं मौझूद हूँ देशवाल खाप उत्तरप्रदेश गाजीपूर बार्डर में आप टिकरी बार्डर पर जाएंगे तो आपको खाप पंचायत कैसे सी यूनिट के लोग मिलेंगे गाजीपूर बार्डर पे भी खाप के लोग बैठे हुए हैं फर्स्ट अफॉल मैं ये जानना चाहता हूँ कि आज के मिटिंग के बाद जब सरकार ने अगली कोई तारीक नहीं दी है और सरकार ने ये बात कह दिया है कि हमने तो अपना प्रपोजल रख दिया कि 18 मेनों के लिए हम इस्टे लगाने वाले हैं अब किसानों के उपर है कि वो अब कौन सा अच्छा प्रपोजल लेकर हमारे पास आते हैं क्या कहना चाते हैं देखिए सरकार ये वात कान खोल कर सुन ले ये लाली पाप देना बंद करें 15 महीने 15 साल 15 बरस ये सब कुछ नहीं चलेगा ये काले कानून को आपको बापस लेना पड़ेगा ये आपने चंदरो ध्योग पतियों को और बड़े-बड़े मॉल वालों को ल सारा किसान देश का मजदूर भी बिरोत करता है क्योंकि इन कानूनों से किसान तो अपने घर में गेहूं रख लेगा नमक के साथ खा लेगा लेकिन ये लड़ाई है उन मजदूरों की जो डेली कमाते हैं और डेली खाते हैं कहां से सव रुपए किलों आटा लाएंगे माल दूर हर किसान के आँख का आशू पुछे आप क्या कर रहे हो आपको सरमानी चाहिए 130 करोड लोगों को न देखकर आप चंदर चारो देवपतियों को देख रहे हो यह देश कभी माफ नहीं करेगा सरकार का तो कहना है कि कॉंट्रेक्ट फार्मिंग के जरीए छोटे बड़े वियापारी जो हैं वो किसानों के पास जाएंगे गौँ दर गौँ उनसे कॉंट्रेक्ट होगी सीधा छोटे मंजोले किसान को देश के किसी भी राज तक नहीं पहुँचना पड़ेगा वो अपना फसल वियापारी को बेचेंगे किसानों को हाथों हाथ फैदा मिल जाएगा तो और 2022 तक जो सरकार का लगशे की सरकार की किसानों की आये दोगुनी करनी 24 तक वो हो जाएगा अरे किसान नील अंदोलन में भी यही था जो अंग्रेज्स लोग थे उन नील की खेती पैदावार कराते थे गेहों नहीं पैदा होने देते थे यब आओगे तुम कहोगे मसरूम हो हमारे खेत गेहों का है हम क्यों मसरूम हो है फिर बहुर समझावता रद करेंगे हमें जर लोगे और फसल अगर मार्केट में उचे दाम पे है तो तुम नीचा दाम लगाओगे वही कॉंटेक्ट है मेरा तो और आप कह रहे होगी नीचा होगा तो अगर उचा है तो उसे नीचा कर दोगे बहराल अपनी रखोगे चित्वी अपनी पट भी अपनी यह कानून चलें लोग जोटे और मकार हैं यह कभी भी आज तक इन्होंने जो भी कहा कोई पूरा किया जो भी बादे किये कभी पूरा किया ठीक इसी तरीके से किसान को जो आंदोलन चला है इनको लुहाने के लिए यह जूटा बादा कर रहे हैं सरकार का कहना है तो सबसे ज़्यादा तो हमारी सरकार ने MSP दी है हर साल किसानों को 6000 रुपए दे रहे हैं सबसे ज़्यादा किसानों का ही तो सबका नियस सबका विकास तो हमी कर रहे हैं यह सरकार के रहे हैं किसानों का नहीं विकास कर रहे हैं यह विकास कर रहे हैं दोग नहीं आरा असली इनको समझ में 26 जनवरी को आएगा जब पूरे देश का नौजवान टेक्टर लेकर सड़क पे दिखाई देगा तब इनको समझ में आएगा यह कब तक जूट की सरकार चलाएंगे 26 जनवरी की बात पी मैं आऊंगा इस सबसे पहली बड़ी बात यह कि सरकार का कहना है कि अगर किसानों के पास कोई अच्छा प्रपोजल है तो लेकर आए कुछ ऐसी बातों लेकर आए जिस पर यह मसला हल हो सके अब तीनों कानून जब तक वापस नहीं लेंगे तब तक आप लोग यहां प्याड़े हुए हैं तब तक हम लोग यहीं पर रहेंगे ज सबसे बड़ी बात है पिछले कुछ दिनों से यूनियन के अंदर ही फूट की बात आ रही है आप लोग खाप पंचाय के लोग हैं अलग-अलग हजारों किसान यहां पर डटे हुए हैं क्या लग रहा है यह सरकार जूटी सरकार है जूट फेलाती है यह सरकार नहीं चाहती कि लोग जाग रुख हो लोग जाग रुख होंगे तो इन्हें प्रोब्लम होगी यह समझे यही तो है कि लोगों के इस बिल का पता चल चुका है कि यह बिल है क्या इन्होंने जो बिल लाए थे तब तक कि लोग जाएंगे और देखेंगे बता देंगे जूट फैलाएंगे और यह इसे उसी जूट को लेकर अपना चुप बैठ जाएंगे लेकिन लोग जाग चुके हैं कि यह तीनन कानून के लिए तो यहां पर जो ने बंद कर दिया नोने जाकर गाओ बताएंगे न कैसे बजाएardo ने कर ली और यह आए इसको मार डालेगी सबसे बड़ी बात है कि आप लोग तो खटर साफ के हलिकॉप्टर ही नहीं उतरने दे रहे हो नीचे तो वो किसान विचारे कहां से गाउं गाउं जाएंगे और वोगने बातचित करेंगे सर 58 दिनों से लंबा वक्त चल रहा है 70 से ज़ादा किसानों का निदन हो चुका है इस आंदोलन में कि सरकार के किसी भी नेता हरियाना सरकार के किसी भी एक नेता कि मुझ से कोई सोलिडारिटी को लेकर किसानों के लिए एक लब्ज नहीं निकला है बार जो तानाशाह सरकार हो जो बेरहम सरकार हो, जिसके दिल में बेरहमी हो, वो किसानों के पर्ति संवेदना या कहा जटाएंगे आप निधन कह रहें हैं, मैं कह रहा हूं, ये सहाधत है जो लोग जो जिन्हों ने यहां शरीर पूरा किया है कड़कती ठंड में बरसात हुई कई दिन पानी भर गया लोग सर्दी से मर गए तो ये निधन नहीं है ये सहादत है और ये बेरहम सरकार मैं आपके माध्दम से निरिन रमोदी जी तक ये संदेज देना चाता हूँ कि आप आये की बात कर रहे थे अभी जो इन्होंने बताया कि आये दुगनी नहीं हुई है बलके हाय कई गुना हो गई है ये जो जूट बोलते हैं कि किसानों के समझ में कानून नहीं आ रहा मैं आपको ये बता दूँ कि किसानों के बच्चे अब यूनस्टियों में और कॉलिजों में पढ़ते हैं वो एक-एक कानून को समझते हैं सम्वीधान की सारी जितनी भी चीजे हैं बारी किया हैं उनको बहुत अच्छे से समझते हैं मोदी जी अडानी और अंबानी के ड्राइंग में बैट करके और किसानों के खिलाब काले कानून बनाएंगे और उनको किसान नहीं समझेगा ये उनकी गलत फहमी है मोदी जी पढ़े लिखे नहीं है मोदी जी कभी किसी कालिज में नहीं गये लेकिन अनदाताओं के बच्चे पढ़ते हैं अच्छी अच्छी जो है के नाम बहुत बढ़िया बढ़िया देश की जो नंबर वन की सर्विसिज हैं उसमें हैं किसानों के बच्चे वो समझाते हैं सबको एक एक बात पता है सबको आवश्यक वस्तु अधिनियम खतम किया गया है और भंडारन की छमता वो समाप्त की गई उसका क्या मतलब है ? उसका सीदे-सीदे मतलब यह है कि सारा अनाल, सारी डालें, सारी सबजियां, खान पान का जितना भी सामान होगा वो चार-पांच बड़े पूझी पती बड़े धन्ना सेट उस पे सब कबजा कर लेंगे और कबजा करके फिर उसको इतना महंगा बेकेंगे ये सिर्फ अनदाताओं की लड़ाई नहीं है ये हिंदुस्तान के 130 करोड लोगों की लड़ाई है जिनको 500 रुपे किलो डाल जिनको 1000 रुपे की सब्जी मिलेगी जो लोग जो है पैसे जोले में लेकर के जाएंगे लेकिन डाल सब्जी अनाज जो है वो पोकिट में लेकर के आएंगे ये सब समझते हैं अनदाता की तो आप ये मानिए कि अनदाता का तो इस हिंदुस्तान के 130 करोड लोगों पर लोग ये बताएं किसान भंडारन इस देश में कर सकता है क्या किसान जो होता है जब उसकी फसल आती है तो उसके दिल में सबसे पहले ये बात आती है कि उस फसल को जितनी जल्दी से जल्दी संवाया जा सके जितनी जल्दी से जल्दी उसको सही ठीकाने पर लगाया जा सके उतना ठीक है, किसान की मजबूरी है, उसके पास संसादन नहीं है, वो सबजी को नहीं रोख सकता, ये बहुत चालाक लोग हैं, जब उसका टमाटर आएगा, तो टमाटर को सस्ता कर देंगे, और फिर भंडारन करके उसी टमाटर को जो है, केई गुने रेट पर बेचने का का करेंगे, किसान भंडारन नहीं कर सकता, कहां रखेगा सबजी, उसके पास कोल डिश्टोर नहीं है, कहां रखेगा दालें, कहां रखेगा नाज, उसके पास संसादन नहीं है, उसी का तो लाब उठा करके, और उसकी ये जो कमजोरी है, वो आर्थिक रूप से इतना सखसम नहीं है कि वह भंडारन कर सके उसी का तो यह लाब उठा रहे हैं उसी को तो जो है सोशन करने का काम कर रहे हैं इसलिए हम कह रहे हैं कि यह जो हटाया है तीनों कानून में जो आवश्यक वस्तव दिनियम का कानून है यह बहुत चाल है आप जाके देखें इतने बड़े- जिनको जिस समय कानून बन जाएगा जिनको हर चीज महंगी खरीदने पर मजबूर होना पड़ेगा यह तो लड़ाई अनदाता लड़ रहा है किसान लड़ रहा है यह रात दिन जो है सीमाओ पर देश की राजदेनी की सीमाओ पर पड़ा हुआ है पूरे देश की जनता को किसानों का एहसान मानना चाहिए कि वो पूरे देश को महंगाई की मार से बचाने की कोशिस कर रहे हैं अब आखिर में बताईए कि आने वाले कुछ दिनों में गणतन दिवस होने वाला है आप लोग दिल्ली के ओश शांती पूरा कूछ करने की सोच रहे हैं सुप्रीम में और दिल्ली पूलिस ने ये बात कह दिये कि अगर आप लोग दिल्ली के अंदर प्रवेश करते हैं तो सकता है दिल्ली वासियों को कुछ परेशानी हो जाए क्या लगता है क्यों खासकर मैं भी देख रहा था पूलीस भी अपने पूरी तयारी कर रही है बैरिकेडिंग करते हैं वो कहीं किसान से जुड़े हुए दिल्ली की जनता को दिकत नहीं है दिल्ली के हुखमरानों को दिकत है उनको पता है ये दिल्ली किके बाप की अंदाता इस लिए सरकार अगर ये सोचती हो कि वो जबरदस्ती रोक देगी तो मैं मित्र आपके माध्यम से बताना चाता हूँ कई लाख ट्रेक्टर होंगे आज गाओं में आप जाईए गाओं में होड लगी हुई है कोई कहरा मैं ट्रेक्टर लेके जाऊंगा पूरा गाओं जो है कहरा मैं भ वाप दादा चाचा का उनका दिमाग में अगर प्यार जाग गया तो वह पाले के इधार आकर खड़ेना हो जाए यह मोदी जी ध्यान कर ले इस बात का वह सब अननदाताओं के बेटे हैं वह कह रहे हैं कि आईए दिल्ली के लोगों को कोई दिक्कत नहीं है दिल्ली को आम आप सोचते हैं अगर वो लोग इसमें आज आते हैं अंदोलन में रिपब्लिक डे अतने पवित्र दीन है राश्ट्रे दिवस है अगर कुछ घटना हो जाता है कुछ ऐसे उद्रव हो जाते हैं फिर उसका जिम्मेदार कौन होगा रिपब्लिक डे मनता है 26 जनवरी का आयो जन भव्वे बनाएंगे और किसान अपने बेटों का आयोजन देखने भी ना जाएं मोदी की सेना नहीं है यह हिंदुस्तान की सेना है और उस सेना ने जनम लिया किसानों के घरों में इसलिए जो है यह जो अफवा फैलाने की कोशिस की जा रही है और यह कहने की कोशिस की एंबुलेंस को रास्ता देने का काम करते हैं किसी की परिक्षा अगर है तो उसका रोल नमबर देखके उसको भेजते हैं कि जाओ इसकी परिक्षा है नोजवान की तो अनधाता ना कभी जो है वो उपद्रव कर सकता ना उसके खून में उपद्रव है अनधाता ने इस देश क पूराद मैंने के बाद पुरृत प्रदेशू है इसका असर उत्रप्रदेश के जुनाव पे पढ़ने वाला है क्या है? दूसरे विभागों उनको बेचने का काम कर रहे हैं। उनको भी जो है किनाम अडानी अनमानी को बेच करके जब संस्थानी नहीं बचेंगे तो नोकरी कहां से आएगी? तो इन जूटे लोगों को पूरा देश समझ चुका है और आने वाले चुनाव में इनको मूतोड जबा किल में है। प्यूश कुमार की रिपोर्ट गाजीपूर बॉर्डर से दे हेडलाइन के लिए।